Hello friends, mai hu rajan और स्वागत है आप सभी का हमारे channel Dileep tailors and boutique में। आज की इस video में देखेंगे 28 इंच चेस्ट belt blouse की कटिंग और उसके बाद ये belt blouse cutting की सीरीज समाप्त हो जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मेजरमेंट पे ध्यान देंगे, लंबाई 13 इंच की है, चेस्ट 28 इंच का, कमर 24 इंच, शोल्डर बॉडी के नाप पे 12.5 इंच का है, सामने का गला 6 इंच, पीछे गला 9 इंच का है। कंप्लीट मेजरमेंट बॉडी से लिया गया है। किस तरह से आप इसकी कटिंग करोगे आज के इस वीडियो में आप लोगों को समझाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक डबल फोल्ड का पेपर। ये जो पेपर है इस पे हम पूरी कटिंग करेंगे। फ्रेंड्स अगर आप Dileep tailors special paper cuttings order करना चाहते हैं तो डिस्प्ले पे जो व्हाट्सअप नंबर चल रहा है उस पे आप मैसेज करके पूरी इंक्वायरी कर सकते हैं, कैश ऑन डिलीवरी पे ऑर्डर कर सकते हैं, या फिर आप Amazon पे भी Dileep Tailors सर्च करके ऑर्डर कर सकते हैं। तो यहाँ पर बात करेंगे सबसे पहले हम लंबाई की। 28 इंच चेस्ट पे आमतौर पर लंबाई होती है 12.5 इंच की, हमने भी उतना ही लिया है। एक इंच का यहाँ पर लेंगे मार्जिन और निशान लगाएंगे 13.5 इंच पे, ठीक है। ये इस प्रकार से 13.5 इंच का निशान। उसके बाद यहाँ पर भी एक निशान लगा लेंगे और स्केल से इन दोनों निशानों को बराबर मिला लेंगे। दोनों निशान जैसे ही आप मिलाते हैं उसके बाद देखिएगा शोल्डर का मेजरमेंट लेना होता है तो शोल्डर जितना है बॉडी मेजरमेंट में उसका हाफ करके पहले निशान लगा दो। तो 12.5 का हाफ होगा 6.25, उसके बाद 1.5 इंच माइनस कर देना, ये ऐसा, ठीक है। तो ये आपका शोल्डर यहाँ पे लगभग 4.75 इंच का बचता है। उसके बाद यहाँ पर भी हम 4.75 का निशान लगाएंगे और दोनों निशानों को स्केल से मिला देंगे, ठीक है। ये ऐसे पहले मिला लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे आर्म होल की। तो 28 इंच चेस्ट में लगभग 4.75 इंच का यहाँ पर निशान हम आर्म होल के लिए लगाएंगे और फिर इसको स्केल से सीधा आगे मिला देंगे। ये हो गया। अब बात करेंगे हम चेस्ट और कमर की, ठीक है। तो आज सीधा सीधा निशान लगाने के लिए बता रहा हूँ, कुछ भी लिख करके नहीं बताऊंगा। थोड़ा जल्दी मैं इस वीडियो को मैं आप लोगों को दे रहा हूँ क्योंकि ये सीरीज़ का मुझे ये लास्ट वीडियो देना था। तो यहाँ पर देखिएगा 28 इंच चेस्ट है, 2 इंच का हम लूजिंग देंगे तो ये हो जाएगा 30 इंच और 30 का चौथा हिस्सा लेंगे सीधा सीधा और 7.5 इंच पर यह निशान लगा देंगे। सिलाई मार्जिन आपको अतिरिक्त लेना है 1.25 इंच का, तो ये एक्स्ट्रा रहेगा, क्लियर है। उसके बाद देखना 24 इंच का कमर है, 2 इंच इसमें भी लूज ऐड कर देना तो ये हो जाएगा 26 और 26 का ये हो जाएगा चौथा हिस्सा 6.5 इंच, ये इस तरह से। और उसके बाद 2.25 इंच का कमर पे मार्जिन, क्लियर है। इन निशानों को भी आप स्केल से इस प्रकार से मिला लें। मिलाने के बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, शोल्डर और आर्म होल को थोड़ा सा डाउन करेंगे, ये इस टाइप से। डीप गला बनाना है तो गले की तरफ डाउन होगा, बाकी सभी पैटर्न्स में आर्म होल की तरफ डाउन होगा। शोल्डर की बात करें तो, और आर्म होल का भी कुछ ऐसा ही है, तो उसके लिए भी मैं आप लोगों को लगातार टिप्स दे रहा हूँ और आर्म होल के ऊपर पर्टिकुलर जो वीडियोज़ हैं आप लोग देख सकते हो। इसके बाद हम बात करेंगे आर्म होल गोलाई की, ठीक है। तो आर्म होल की जो गोलाई है ये 1 इंच की दूरी से देना है। हर एक पैटर्न में यही आपका कॉमन दूरी रहेगा, 1 इंच की दूरी से ये इस टाइप से आपको राउंडिंग शेप देना है।
उसके बाद जो है आप इस तरह से यहाँ पर भी राउंड शेप दे सकते हो। दोनों गोलाइयों के बीच में पौन इंच का गैप रख लेना, एक गोलाई सामने पल्ले का, एक गोलाई पीछे पल्ले का। अब बात करेंगे गले की, तो गला केवल दो इंच खोलना है, ये दो इंच का निशान, और उसके बाद गले की गहराई छः इंच की है तो ये छः इंच इस तरह से नाप लिए, ठीक है। अगर आप तिरछा नापते हो तो तिरछा नापना, सीधा नापते हो तो सीधा नापना। वैसे आधे इंच का फ़र्क आता है सीधा और तिरछा नापने में, ये चीज़ भी क्लियर होना चाहिए। नीचे फैलाव दे देना सवा दो इंच, ढाई इंच लगभग, और उसके बाद स्केल लेकर के इस निशान को मिला दें। ये ऐसा करने के बाद यहाँ पर आप गले का शेप दोगे तो सिंपल गोल गला दे देते हैं, ये ऐसे। अब बात करेंगे बेल्ट निशान की, तो बेल्ट का निशान आपका आएगा इसमें ग्यारह इंच पे, ठीक है। ये ग्यारह इंच, पौने ग्यारह इंच आएगा, ये इस तरह से निशान लगा लेना, स्केल से इसको भी सीधा मिला देना। ये करने के बाद अब क्या करेंगे, डॉट पॉइंट। तो डॉट पॉइंट के लिए आप निशान लगाओगे पौने चार इंच का, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर ऊंचाई लेना, यही पौने चार इंच के पास से एक इंच, ये एक इंच ऊपर लिए तो आपका ये मेन डॉट पॉइंट बन गया। अब बचे हुए तीन और डॉट, तो उसके लिए मैंने बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस बताया हुआ है। छोटे साइज़ों में यहाँ पर दूरी होगी सवा इंच की, ठीक है, वन एंड क्वार्टर इंच, इधर भी वन एंड क्वार्टर इंच मतलब सवा इंच, और उसके बाद यहाँ पर सवा दो इंच, ये इस तरह से। तो ये तीन निशान, तीनों निशानों को इस तरह से मिला लेना, ये आर्मोल की तरफ से मिल जाएगा और ये वापस अपनी तरफ आ जाएगा, ये ऐसे, ठीक है। अब ये हो गए चारों डॉट्स। अब बात करेंगे यहाँ पर बेल्ट का जो शेप हम देते हैं, तो ये दो इंच लगभग दूरी पर ये ऐसा निशान लगाना और पौन इंच तिरछा कर देना, ये ऐसा, ये हो गया बेल्ट का शेप। तो इतना क्लियर है। अब देखना डायरेक्ट यहाँ पे कटिंग करते हैं। आज की वीडियो उतना नॉलेजेबल मैं नहीं बता रहा हूँ, अट्ठाईस इंच वालों को नाराज़गी ना हो जाए इसलिए मैं ये आप लोगों को वीडियो दे रहा हूँ ताकि ये सीरीज़ पूरी कंप्लीट हो सके और इसके बाद हम अदर टॉपिक्स पे आएंगे और Dileep Tailors and boutique पे काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियोज़ आप लोगों को देखने को मिलेंगी। एक बार फिर से कहूँगा, जिन लोगों को पेपर कटिंग्स मंगाना है व्हाट्सएप पे आप मैसेज कर सकते हैं, डिस्प्ले पे नंबर चल रहा होगा, या फिर Amazon पे भी आप Dileep Tailors सर्च कर सकते हो। यहाँ पे एक छोटा सा कट लगाते हैं, दोनों पेपर अलग अलग करते हैं, ठीक है। नीचे वाला पीछे का पल्ला था, ये है सामने का पल्ला, तो इसमें हम बेल्ट को निकाल देते हैं पहले, ये ऐसे, और उसके बाद जो है ये आर्म होल। अब गले की कटिंग, ठीक है। इसके बाद जो है ये डॉट के जो पॉइंट्स हैं इन सब पे कट्स लगा देना। ये चीज़ें मैंने हर वीडियो में बताया, बारह वीडियो अभी लगातार मैंने दिए belt blouse cutting के ऊपर, सभी में इस चीज़ को मैंने बताया। कट्स आप लगाओ ताकि जब भी आप कपड़े पर इसकी कटिंग करोगे तो आप जो है यहाँ पे चौक से निशान लगा सको। और एक चीज़ मैंने और क्लियर किया है सभी वीडियोज़ में कि आपको मार्जिन देना पड़ेगा। इस तरह से पेपर कटिंग करने के बाद जब कपड़े पर काटोगे तो आपको मार्जिन देना पड़ेगा। तो चलिए उस मार्जिन को भी मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कैसे आप मार्जिन दोगे। तो ये एक सिंपल सा पेपर लेते हैं, मान के चलो ये कपड़ा है जिस पे आपको कटिंग करना है, तो ये इस तरह से हम रखेंगे। नीचे वाले हिस्से पर हमको पौने इंच एक्स्ट्रा मार्जिन देना है और साइड वाले हिस्से पर भी हमको पौने इंच एक्स्ट्रा मार्जिन देना है। तो ये नीचे का इस तरह से राउंड शेप बरकरार रख करके आपको ये मार्जिन देना है और इस साइड में भी पौने इंच का मार्जिन देना है। ये टोटल मार्जिन जो है डॉट के लिए होगा, डॉट बिठाने के लिए। तो ये सामान्य पल्ले की बात हो गई। और बेल्ट के लिए भी वैसा ही मैंने कहा कि नीचे वाले हिस्से पर आपको पौने इंच का मार्जिन देना है। तो ये इस तरह से जो है पौन इंच का मार्जिन आपको बेल्ट में भी नीचे देना है। इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। और विशेष सूचना, जो लोग पेपर कटिंग्स मंगाए हैं या मंगाने का सोच रहे हैं उन लोगों को ये मार्जिन नहीं देना है, ठीक है। आपको डायरेक्ट रखना है कपड़े पे और कटिंग करना है। हर तरह का मार्जिन मैंने ऐड करके दिया है। बात करेंगे पीछे पल्ले की, तो पीछे का जो पल्ला है इसमें बहुत ही आसानी के साथ आप गले की कटिंग कर सकते हो और डॉट के लिए निशान लगा सकते हो। तो देखिए गला आपको जैसे यहाँ पे रखना है 9 इंच का, 8 इंच का, अपने हिसाब से रख लेना, 8 इंच 9 इंच के लिए ये। और स्केल हम लेंगे यहाँ पर सीधा इसको मिला लेंगे, ऊपर से भी इसको मिला लेंगे। यहाँ पर फैलाव हम ले लेंगे जैसे 2.5 इंच का या 3 इंच का, जितना आप चाहो। और उसके बाद इसको इस तरह से मिलाने के बाद गले का जो भी आपको शेप देना है वो दे सकते हो। जैसे नॉर्मल गोल गला देना है तो ये इस टाइप से घुमा सकते हैं। डॉट की अगर बात करें तो दूरी एक बार फिर से वही रहेगी पौने चार इंच की, ऊंचाई भी उतनी ही ले लेना पौने चार साढ़े तीन की। तो ये परफेक्ट डॉट बनेगा। पीछे पल्ले का जो डॉट है वो आप लगाओगे इसमें हाफ इंच का, दोनों डॉट आपके हाफ इंच के ही लगेंगे। एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप कपड़े पर कटिंग करोगे तो पीछे पल्ले को डबल फोल्ड में काटना है, सामने पल्ले पर जो मार्जिन बताया उन मार्जिन को ऐड करना है। बाकी आस्तीन की कटिंग सभी तरीके में सेम, बिल्कुल सेम होगी, कोई चेंजेस नहीं होगा। हर एक तरह के ब्लाउज पैटर्न में आस्तीन की कटिंग बिल्कुल सेम होती है। और इसकी सिलाई का वीडियो भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। belt blouse स्टिचिंग के ऊपर भी मैंने वीडियोस बनाए हैं काफ़ी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।